हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों 17 और 18 दिसंबर Tula rashi वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है? आपके ग्रह गोचर आपके जीवन में कौन-कौन से परिवर्तन तथा कौन से नई खुशियां आपके जीवन में दस्तक देने वाली हैं, आपको बताएंगे। आपके व्यापार में कौन से सकारात्मक बदलाव हो सकते हैं और इन दो दिनों में कौन से क्षेत्र में कार्य करने से आपको सफलता मिल सकती है, इन सभी के बारे में। इसके साथ साथ आपके व्यापार, करियर तथा आपके लव लाइफ के बारे में आपको बताएंगे विस्तार से। वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। आपको कुछ अचूक से उपाय भी बताएंगे जो कि आपके इन दो दिनों को बेहतर बना सकते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोज रोजाना आपको राशिफल समय से मिल सके। मित्रों, Tula rashi के जातकों को बताना चाहूंगा कि 17 और 18 दिसंबर शिक्षा के क्षेत्र में आपको लगातार सफलता मिलेगी। कार्यस्थल पर आप अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। आपके जीवन में बहुत जल्द नई नई खुशियां आने वाली हैं। आपको अपने व्यापार में मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी। आपको अपने कार्य क्षेत्र में अपार सफलताएं मिलेंगी। आपके द्वारा किया गया कार्यक्रम को सफल होता हुआ आप देख सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके शत्रु पक्ष आपसे दूरी बना लेंगे और वैवाहिक जीवन में खुशियां दस्तक देने वाली हैं। व्यापार और कारोबार भी अच्छा रहेगा। इन दो दिनों में आप अपने व्यापार को बढ़ाने का या फिर अपने कारोबार के विस्तार के बारे में सोच विचार कर सकते हैं। आपके जीवन में बहुत से विकास होते हुए देखने को मिलेंगे। आपके व्यापार में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों को व्यापार में धन लाभ होने की संभावना नजर आ रही है। घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि 17 और 18 दिसंबर अधिकारी या बड़े लोगों से खास मामलों पर आपकी बातचीत हो सकती है। सोचे हुए काम आपके पूरे होंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि नौकरी, बिजनेस या किसी आदत में बदलाव होने के योग हैं। Tula rashi वाले लोगों को अपनी मेहनत का पूरा लाभ मिलेगा। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। धन लाभ और आय वृद्धि के योग आपकी राशि में दिखाई दे रहे हैं। मित्रों, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। शनिदेव की कृपा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आज को बताना चाहूंगा कि 17 और 18 दिसंबर किसी के बहकावे में आकर कोई फैसला आप न करें। आप अपने बुद्धि विवेक से कार्यों को करते हुए चलाएं। प्रेम संबंधों के मामले में स्थिति थोड़ी सी डमाडोल नजर आ रही है।
आइए जानते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि 17 और 18 दिसंबर आपके लव लाइफ के लिए बेहतरीन पलों को ला रहे हैं। अगर आप किसी को पसंद करते हैं और प्रपोज करना चाहते हैं तो आपके लिए यह समय सबसे अच्छा रहेगा। आपकी बात बनने की पूरी संभावना है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के कष्टों का निवारण होगा। आपका मन प्रसन्न रहेगा। लड़ाई झगड़ों से जितनी हो सके दूरी बना कर रखें। आपको इन दिनों अपना सच्चा प्यार जरूर मिलेगा, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपके आत्मविश्वास में लगातार वृद्धि होती दिख रही है। लव राशिफल के हिसाब से Tula rashi के लोग 17 और 18 दिसंबर बहुत ही खुश रहने वाले हैं, क्योंकि आपकी खोई हुई प्रेम फिर से आपके जीवन में दस्तक दे सकती है। आप अपने प्रेमी के साथ जिंदगी का भरपूर आनंद ले सकेंगे। व्यापार में धन लाभ का प्रबल योग बन रहा है, साथ ही व्यापार में सफलता भी प्राप्त होगी। शिक्षा के क्षेत्र में 17 और 18 दिसंबर आपको नई सफलता प्राप्त हो सकती है। अपने क्रोध पर विशेषकर आप नियंत्रण रखें। अगर आप अपने प्रेम जीवन में शांति बनाए रखना चाहते हैं तो किसी की सुनी सुनाई बातों पर आंखें बंद करके भरोसा न करें। आपके प्यार की गाड़ी तेजी से बढ़ने वाली है। आपको सच्चा प्यार मिलने की पूरी संभावना नजर आ रही है। भाग्य का आपको पूरा पूरा सहयोग प्राप्त होगा। Tula rashi वाले लोगों को शिवजी की कृपा से जीवन में कुछ खास अवसर प्राप्त हो सकते हैं। अगर आप काफी लंबे समय से जिस मौके की तलाश कर रहे थे वो आपको मिलने वाला है। कामकाज के तरीकों में सुधार होगा। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। आपको अपने व्यापार में अच्छा मुनाफा मिल सकता है। आप खुद को स्वस्थ महसूस करेंगे। नए लोग से आप जुड़ सकेंगे। आपको बताना चाहेंगे कि स्वास्थ्य के मामलों में आपका बेहतरीन पल रहने वाला है। भाग्य का भरपूर सहयोग मिलेगा। आपके रुके हुए कार्य प्रगति पर आएंगे। आपको अपने करियर में आगे बढ़ने का अवसर भी इन दिनों प्राप्त हो सकता है। कुछ अनुभवी लोगों की मदद मिलने की संभावना बन रही है। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। कार्यक्षेत्र में आपका अच्छा प्रदर्शन रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को सफलता मिलने के योग हैं। आप किसी महिला की तरफ इन दिनों आकर्षित हो सकते हैं। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। मित्रों।